हुआ जो हेलो गईस सभी कौंब या नमस्कार और इससे पहले वाला वीडियो मेरा कैसे लगा उस पे प्लीस कमेंट करना और आज की वीडियो में हम दिखेंगे कि लृट कि लिटिंग हम कैसे डिसाइड करते हैं एक्शली लैटिंग एसा एक्विपमेंट है जो सुच वह बह का नार रहा है सप्षचिस केवी का हमें कितने केवी का आले लगाना है तो इसका होता है तो मैंसको आपको यह बताना चाहएं yağ आ हमा कितने का अएले लगेगा है तो हमारे पास कुछ स्टैंडर्ड एले डिइटिंग होती है जैसे कि मैंने लिखी है औरリ है के लीडिन होती है कि वी के वी में रहती है kilo Bolt में है ना इनurrection काता एक ईथिन काता या्याटन काता आइज हम लोग पता है त। तो 66 possiamo कराइब विए स्पेड्यक् А की लाइन है तो 66 Pikachu कि लाइन में कितने का लगता है पर आज में आपको बताओंगा कि हम लोग सब्सक्राइब का स्विच यार्ड है तो हम उसमें कितने का एले लगाएंगे तो for example जैसे हमें पता है कि हमारा 66 के विच यार्ड है तो हम लोग का जो system voltage होगा वो normally हम लोग 10% लेकि चलते हैं तो 10% मतलब 0.1 into 66 तो आपका हो गया यह 33 33 point मतलब 33 by 5 आ रहा था 6.6 तो 6.6 plus 66 तो यह आपका system voltage है आपका जो 60 kv के line है उसका system voltage जो भी आपको equipment आप decide करेंगे उसको 72.6 के साब से हम लोग 10% margin पकड़ के चलते हैं तो हम लोग का system voltage हो गया 72.6 kv तो यह तो हमारा system voltage हो गया तो according to system voltage हम लोग LA की rating decide कर लेते हैं तो LA की rating आपकी 81% of 66 kv मतलब 81% of system voltage को रहती है तो जैसे 72.6 आपका system voltage है तो आपका LA के rating हो गी 72.6 into 81% मतलब 0.81 तो यह value आते है 58.806 जैसे कि अपने calculation में देखा होगा 58.806 value आ रही है तो हम अपने standard chart में देख लेते हैं यह 58.06 kv का कोई LA rating है या उसके आसपास है तो हम देख रहे हैं यह जो 60 kv का है यह 58.06 kv के आसपास है तो हमें 58.06 kv के लिए हम लोग अपना जो lighting आसपास ही decide करेंगे वो decide करेंगे 60 kv का तो हम इसे पता लगा सकते हैं अब इसे हमें यह पता चलता है यह 66 kv के switch आट में हम लोग 60 kv का LA लगाएंगे चलो अब दूसरा example लेते हैं suppose हमारा switch आट 132 kv का है तो 132 kv के line के लिए हम लोग कितने का LA लगाएंगे तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि suppose अब 132 kv है तो 132 kv का system voltage हो जाएगा आपका 10% परिमान के चलते हैं हम लोग तो 13.2 तो यह हमारा हो गया 145.2 तो हमारा system voltage 132 के लिए कितना होता है 145.2 अब हमारा system voltage हो किया हम तो LA की rating आपकी कितनी होती 81% of system voltage तो कुछ नहीं 145.2 into system voltage कितना 0.81 तो हमारे LA की जो rating होगी वो 117.6 के आसपास होगी तो अपने चार्ट के दूद देख लेते हैं कि 117 के आसपास कौन सा voltage stand करता है तो हमारा stand करता है 120 तो that means that for a 132 kv line we will have a 120 120 kv lighting arrester क्या दोस्तों आपको यह सब calculation के थूद कुछ समझ में आया कि LA की rating हम कैसे decide करेंगे बहुत simple है कुछ नहीं है यह मान के चलना जो भी आपका system voltage रहेगा उसका 81% हम LA की rating decide करते हैं और जो system voltage रहता है आपका वो कुछ नहीं 10% आपका switch chart की जो incoming line आ रही है उत्ते kv का जो भी होगा उसका 10% आपका system voltage मान के चलते हैं तो हम ऐसे पता लगा सकते कि हमारे LA के rating जो रहेगी वो कितनी रहेगी ठीक है दोस्तों कोई दिकत कोई परिशानी हो तो मैं को ज़रूर comment box में कुछ comment करें और मैं उसका आपको reply ज़रूर देंगा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद टॉ Colon तय सकते पताना